आज आपा टेंथ क्लास दा फोर्थ चैप्टर दा पार्ट वन करन जा रहा है यां चैप्टर दा नाम है क्वाड्रेटिक एक्वेशन्स पंजबी वाले यां देविच नाम है दो काती समीकर्ण क्वेशन्स स्टार्ट करन तो पहला साथ चैनल विजडम एजुकेशन पॉइंट आर डी सी नू सब्सक्राइब करो ते था नो दस्तो केडिया केडियां प्रॉब्लम्स आ रही हैं क्वेशन्स देना लेटर कमेंट देविच सब तो फर्स्ट जेडि एक्ससाइस जा था डी 4. प्रॉइंट बार्न ओधे सर्फ एतर सनयां के एक्वेशन जेडियां क्वेडियां क्वाड्रे्टिक हैजा नहीं है यहांगे क्व्ड्रेटिक एक्वेशन्न हुनुकेशन हिया एस फोर्म क्वाड्रेटिक एक्वेशिन हुनुके आमएंः वे ए devient कइसे सी कोई-भी कॉंस दा मतलो पावर, जेदी पावर दो होगे, होण आएक्वेशन्स नो कितना चेक करना है कि हे क्वाड्रेटिक जा दो का ती समीकर्ण है जा नहीं है यहनू सौलव करके देख लेना, सौलव करन दा बहुत असान तरीक है, माईनस टू अंदर ब्रैकेट खोल लो, मल्टिप्लाई कर लो, माईनस दा स्केर, माईनस दा स्केर, माईनस दा स्केर, जेदा क्या दो माईनस दा स्केर, does 2 दूसरे पासे जा के हो गया, प्लस दा 6 is equal to 0, देखोई नूं compare करिए, compare करिए S equation दे नाल, AX दा square, प्लस BX, प्लस C दे नाल, ता A के दे ब्राबर आगई साथे कोल, जानिके X दे square, दे मोरे जो अखर से का 1, B के दे ब्राबर आगई, माइनस दा 4, और C के दे ब्राबर आगई 6, मातलव के, yes, A quadratic equation है, एक कोजी form हो गई नहीं है दी, देखो, अगर एथे missing होंदा, X missing होंदी, ता फेर भी ये 2 काति समी करनता हैगी सी, S करके एह quadratic equation है, और next जो दो चेक करनी है, इना नूं अंदर multiply करो, multiply करना दा तरीका के दा पहला, X नू आना, दोना दे नाल, multiply करना, फिर 2 नू है न, दोना दे नाल, एद्दा bracket खोली दी हुन दी है, किन्ना आ गया, X दा square, plus X, minus 2 नू जदो कीता, minus 2X, minus 1, multiply 1, minus 2, is equal to, similarly, एद्दर solve करो, X दा square, plus 3X, minus X, ते minus 3, एक साइड ते लाया हो, सारी है, equations नू, X दा square, plus X, minus 2X, minus 2 है, ता अर्रेड़ी एद्दर से गा, आ, सारी है, चीज़न नू एद्दर लेकिया, minus X दा square, minus 3X, plus X, plus 3, is equal to 0, ब्राबर तो दूसरी पास से जाके, minus वाले, plus दे हो जान दे, plus वाले, minus दे हो जान दे है, हौन एक से जेड़ी होगे, 2X होगया, अगे, 2X दे 3X, आज भी जेड़ी सिखे, solve करो इस चीज़नू, एदे मोरे भी वान सी, एदे मोरे वान सी, हा, 2X होगया, minus 2X, minus 3X, minus 5X होगया, अगे, 3 दे विच दे 2 minus किते होगया, plus 1 is equal to 0, एदे जान आया, minus 3X plus 1 is equal to 0, होन देखो, X दे square वाली form जेड़ी हो, missing गया, अगर A missing गया, ता एहे कोई भी quadratic equation नहीं हैगी, क्योंकि एदे वाच दो का तिसमी करण है नहीं, एस करके एहे quadratic equation नहीं हैगी, next question, एदा होगया, simple, simple, होन अगर था नू, दित्ता होया, एदा ना question, एदे वाच quadratic check करनी है तुसी, तक एदा करूंगे, पहला question पढ़ दे हा, की लिख्या होया है, the product of two consecutive positive integers, और consecutive positive integers पहला पता होना चाहिए दा कहन दे केनुआ, positive integers नू पंजाबी दे वेच कहन दे हा, तना अत्मक संखेया मा, जानी के, प्लस दा 1, प्लस दा 2, प्लस दा 3, आप टू सो ओन, इन्फिंटी तक जान दा और consecutive होन दे हा, जेड़े संपूरण लगातार चाल दे हा, जेदा X हो गया, X प्लस 1 हो गया, X प्लस 2 हो गया, लगातार, इद्धा चाल दे होनू कहन दे consecutive numbers, होनू की कह रहे हा, the product of two consecutive positive integers is 306, जानी के सानु साबतों पहला मनना पहेगा के consecutive positive integers केड़े केडे लेने हा तुसी, ओ लगों के तुझी, let the consecutive positive integers is, एक लेलिया मैं X, दूसरा लेलिया मैं लगातार चाल लेना, X प्लस 1, दो ही लेने सी ता दो लेला है, होनू की कह रहे है है, उनना दा product, product दा मतलब होंदा, उनना दी गुणा, जानी के according to question की हो गया, X, ते X प्लस 1, इनना दा multiply जड़ाया हो, 306 है, आँ चीजों ने दित्ती होई है, होने इननू solve करोंगे, multiply कर दो bracket नो अंदर X दा square, प्लस X आ इद्दले पास लेगया, minus 306 is equal to 0, होन अगर तुसी यह नू compare कर देया, equation दे नालता है, quadratic equation बन दी बहिया न, ता yes, it is a quadratic equation, बस एथ ही खतम, सेर्फ चेक करना सी, next question अगर तुसी चेक करना देह देया, रोहन's mother is 26 years older than him, याने के रोहन दी मम्मी जेडिया, और 27 साल जेडिया, बढ़िया, ओदे तो रोहन तो, the product of their age is 3 years from now, will be 360, ता उना दिया, present age पता करनी है, होन जेडी चीज़ पता करनी हुन दिया, ओ मान लई दिया, let the रोहन's present age, present age मान लई मैं X, मतलव के जेडी वर्तमान उमर है, ओ एक्स मान लई, ता ओधी मम्मी होतो किन्नी बढ़िया, रोहन's mom जेडिया, ओ किन्नी बढ़िया, ओ बढ़िया, ओ बढ़िया, ओ बढ़िया, शब्भी साल, जाने के यह दे बैचा, शब्भी होर जोड़ 26 आपा add कर दता है दे बैचा, ता ओने की क्या होया है, 3 years from now, जाने के future दी गल कीती है, 3 years from now, जाने के होन तो 10 साल जेडिया हो, बाद, रोहन दी एज किन्नी हो जानिया, 10 साल बाद, रोहन दी एज दे बैच, 10 प्लस कर दो, X प्लस 3, और रोहन's दी mom दी एज जेडिया हो, क किन्नी हो जानिया, ओधी mom दी एज भी 3 प्लस कर दो, X प्लस 26 ता अल्रेडि सेगा, एदे बैच, तिन होर प्लस करते ता किन्ना हो गया, X प्लस 29, ए तिन साल बाद दी एज जेडिया, ता फिर उनने की क्या होया है, ओ कह रहा है कि उना दा, उना दी एज जेडिया है, उना प्लस 29, इना दी एज दा जेड़ा परडाक्ट या, ओहो के दे ब्राबर या, 360 दे ब्राबर या, आज इस तो बाद बहुत सिंप्ली, इनू सिंप्लीफाई कर लो, मलब के इनू क्वेशन नू साल ब कर लो, जिद्धा पहला ब्रेक्ट ना साल ब कीती है, तो एदा आंसर आ इक्वेशन, इस कॉष्चन दिस दे वेचे सरफ एदस्या होया सी, के एक वाद्रेक्ट इक्वेशन बन दिया है, जा नहीं बन दिया, होन जेड़े नेक्स्ट कॉष्चन है, ओह असली है, जेदे वेच आपा रूट फाइंड करांगे, के ये दे रूट है, केड़े- रूट फाइंड करी देया, ओह देख देया, देखो, क्वेशन दित्ता हुए है, उनाने, बहुत सिंपल जिया, फॉर्मूला आए दा, क्वाद्रेक इक्वेशन दा, सिंपल फॉर्मूला आए, ओह है, माइनस बी, प्लस माइनस, अंडर दी रूट, बी स्केर माइनस 4AC, ड पहला भी मैं करवाया हुए है, पिछले चैप्टरा देवेच, लेकिन आज फिर तो बापस करवा देनी है, हम देखो, एद वेच, एद बी और सी केडी केडी है, वैसे ता मैं पहला दास दे चुकी हैं, द्वारा देख लो, एदी वैल्यू हुन दिया, जेडी X दे स्केर, X दे स्केर मतलो, दो कात्ती समी कारण कोई भी हो साथी, X दी जागा थे Y, Z, A, B, C, कुछ भी हो साथाया, ओ दे मोरे जेडा अखर लगा होया, उनू कहन दे A, B दी वैल्यू किन निया, जेडा कले सिंगल X दे मोरे जेडा लगा होया, 1, C दी वैल्यू किन निया, माइनस द पॉनिया, फिर अगर B मानलो के एथे माइनस दा 1 होंदा ता एथे ब्रैकिट पाके माइनस दा 1 पॉना सी, ठीक है, माइनस B, प्लस माइनस अंडर दी रूट, B स्केर मतलो, दा स्केर, माइनस 4, इन्टू A किन निया, 2, इन्टू C किन निया, माइनस दा 6, डिवाइड 2, इ माइनस अंडर दी रूट देखो 1 दा स्केर जिनना मर्जी होवे 1 नहीं आएगा माइनस और आवली माइनस मलाके प्लस हो गया यह नूं मल्टिप्लाई कीता किन्ना हो गया 8 और 8 नूं मल्टिप्लाई कीता 6 ना 48 ठीक है divide 4 is equal to माइनस वन प्लस माइनस अंडर दी रूट 48 ठीक हो 1 प्लस कीता आगया 49 divide 4 होन साब नूं पता ही है 49 केदा अंडरूड होंदा या 7 दा प्लस माइनस 7 आगया सॉलव करके 4 होन देखो एक वारी प्लस लिखले ना एक वारी माइनस लिखला ना दो वैल्यूज आगई है यहां माइनस 1 प्लस 7 divide 4 दूसरी वैल्यू केदी आगई माइनस 1 माइनस 7 divide 4 सॉलव कर लो इस चीज नो X is equal to 7 चो 1 गया 6 divide 4 एद्दले पासे किन यह आगई 7 भी माइनस दा 1 भी माइनस दा माइनस 8 divide 4 जो चीज कैंसल हों दिया कैंसल कर दो दो दे टेबल ते दो नहीं कैंसल हो जाने आँ 2 ते गया आँ 3 ते गया एद्दर 1 ते और 2 ते X दी वैल्यू के निया गई 3 divide 2 ते एद्दर X दी वैल्यू के निया गई माइनस दा 2 आही एदे roots सी बहुत जादा असान question या एसा अब दे नाल करना अगर quadratic equation होवे आ formula चेते रखलो एदे नाल करना बहुत असान या गल्ती बहुत कट हुन दिया हण अगर था नूँ एक और question करोनी या एदे नाल दाई जे दे बहुत था नूँ दित्ता होया या find two numbers whose sum is 27 product is 182 देखो एदे ने question paper चौन दे या इना questions नूँ तुसी पहला form दे बहुत बलोना मतलब ax square प्लस bx प्लस c उस form दे बहुत ले किया होना उस तो बाद formula लगा के उदे root कड़ने या ठीक है पहला था उने की था नूद क्या होया कैंदा find two numbers जाने के दो number पता करो जिना था साम मतलब जिना था जोड 27 या जिना थी गुणा जेडी आओ 182 होन दो number पता करने नूँ कहया ता ओही दो number आप आज यूम करांगे मन लमांगे ना ता यह दा मतलब let the first number जेड़ा first number या ओह मन लिया मैं X ठीक है ते second number किना होगा देखो होन कोई A और B मन लो दो number या इना दो ना था plus जेड़ा या हो 27 दे बराबर या ठीक है बहुत simple जेड़ा question है होन मैं एक नूँ ता X मन लिया मन लो A में तो X सेगा B मैं पता करना है ता बहुत simple जे चीज या आज एड़ी B पता करना है आनो दूसरे पास से लेजो ठीक है ता यह दा मतलब जेड़ा या second number जेड़ा या हो किना हो जाएगा 27 minus X ओके होन तुसी देखो जो था नूँ दित्ती हो या according to question हो दे according to CO लगा दो और solve कर दो product जेड़ा दो दोनना दा कहन दा product according to question product दोनना दा किनना है X दा 27 minus X दा product जेड़ा या 182 यह नू solve कर लो किनना गया 27X minus X दा square is equal to 182 simplify करांगे यहनू सिद्धी जे equation बना अब देले की करांगे minus X दा square plus 27X minus 182 is equal to 0 आ चीज आ जाएगी होन अगर तुसी यह दी minus भी अग्गे तो हटाओ नहीं हा ता सारी equation नू minus देनाड multiply कर दो अगर तुसी यहनू रखना जाओ नहीं आता कोई प्राब्लम नहीं है कि ओही बी स्केर वाला फार्मूला लगाके असानी ना कार साकते हो नहीं ता minus ना वो सारी equation नू multiply करके प्लस दी बना लो X दा square minus 27X plus 182 is equal to 0 minus ना multiply कीता ता अंदली सारी equation दे sign change हो जान्दे हुन दे है ठीक है होण आँ था डेकोड quadratic equation आ गई होण मैंनू होर तरीके ना कराण लगी है तुसी S फार्मूले दे नाल कारके देख्यो बिल्कुल सेम आंसर आएगा minus B plus minus under the root B square minus 4AC divide 2A S फार्मूले नू एदे बेच पुट करके देख्यो आएक्वेशन हो इस दे बेच मैं था नू दूसरे तरीके ना करानी है अगर ओ असान लगा ता ओ कर लई हो देखो ओ तरीका किया के था डेकोड multiply करेते जेड़ा ओना चाहिदा 182 और plus minus करेते ओना चाहिदा या 27 minus दा 27 और multiply करेते ओना चाहिदा 182 ए रूट्स बना अगर दूसरा तरीका है होन एनू लिखना कितना है या देखो x दा स्केर as it is गब्बे गैप शाड़ले न plus 182 as it is is equal to 0 होन एथे दो कोई भी वालिया रक्मा जा number fill करने है x दे नाडल है के जिना नू multiply करेते 182 बन जबे और plus और minus करेते 27 बन जबे ए method थोड़ा difficult है क्योंकि adding बढ़िया बढ़िया equations दन सोचना है which time waste नहीं करना इस करके तुसी दूसरे method दे नाल ही कर लियो मैं था नूँ एक question करा दे निदा दे method दे नाल होन देखो जेड़े याद था अगर मैं minus 13x और minus 14x आ चीज करा ता 13 और 14 नू multiply करनते minus minus multiply करनते प्रस बन जाएगा और multiply हो जाएगी 182 और अगर दोनना नू plus करिये क्योंकि दोनने ही minus दे या आपस च प्लस हो जानगे ता ओ 27 उना दा plus हो जाएगा और sin आजाएगा minus दा बिल्कुल perfect equations है ठीक है पर ये नू लब्बन दे ले भी था नू time लाग जाने इस करके तुसी दूसरा formula अपना लेओ होन देखो इनना करनतो बाद तुसी दो दो चक्णे आहा दो अते आहा वाले दो इनना दोना चो जेडी भी common चीज आओ कार दे नी ए दे विचो x common आ गई ता किनना बचया x minus 13 bracket दे बैच बाच गया ठीक है एनना दोना दे विचो की common आ गया था decode minus 14 common आ गया क्योंकि 14 दे table ते 182 ओं दे या किनना बचया x minus 13 ठीक है is equal to 0 देखो एस एक्वेशन नूँ चेक कारंदा तरीका किया क्या सही है जा नहीं आ जेडी bracket या ना जेडी common आ के bracket आ ये हमेशा एकको जे होनी है अगर एकको जे नहीं होनी ता एदा मालो थाड़ा question गलत है होन देखो जेडी इकको जे होनी हो एककवारी लिखला नी दूसरी bracket की बन गए x minus 14 is equal to 0 होन कली कली equation नूँ 0 दे बराबर कर देना is equal to 0 x minus 14 is equal to 0 x दी value किननी आ गई 13 और x दी value किननी आ गई 14 आ था डेकोल दो equations आ गई या होन जदो x दी value 13 या ता second number किनना हो गया second number किनना सेगा में तो हो सेगा न 27 minus x 27 minus 13 is equal to answer आ गया था डेकोल 14 जदो x दी value 14 या ता second number किनना आ गया जेड़ा सी 27 minus x याणिके 27 minus the 14 is equal to 13 आ था डेकोल एथे जाके question खतम होया आ अगर फिर कह रही है अगर formula दा यदा नहीं पता चाल दा क्योंकि ये difficult है था तुसी as formula देना ले नो solo करके देख्यो a b c दी value पर के बिल्कुल same to same answer आएगा बिल्कुल same to same now next question है था डा the altitude of right triangle is 7 cm less than its base if the hypotenuse is 13 cm find the another two sides होण एक किद्दा करना या question देखो उनने की दित्ता होया था डिकोड altitude जाने के ते hypotenuse हा था डिको right angle triangle है आ altitude था नू दित्ता होया 7 cm जाने के जेनू लंब केंदे या पंजाबी देवेच ते hypotenuse जेनू करन बोल देया करन ओ था नू दित्ता होया 13 cm ते तुसी find करनी है another two sides जेड़ी है right angle triangle दिया find करनी है अच देखो इनना नू find करन देले ही पहला था नू right angle triangle दा formula भी पता होना चाहिदा है ठीक है 7 cm दित्ता है नहीं है उनने कोई condition लगा के दित्ता होया exact नहीं दित्ता है बस condition लगाई होई है तुसी इस question नू करन देली साब तो पहला जेटा सानू नहीं पता base ओ लिखो let base of right triangle is equal to x cm ठीक है base मैं मन लिया होन उनने altitude देखते जेड़ी condition दित्ती होई है ओ देखो की दित्ती होई है ओ की कहनदा altitude of right triangle is 7 cm less than its base जाने के 7 cm काट्या ओदे base नाड़ो ता 7 cm काट्या जो दी condition सेगी होँ अपल लगादती ओके ते ओने hypotenious था नू दित्ता ही होया hypotenious मतलब करन ओ था नू दित्ता ही होया question देबेच 13 cm होन साब नू पताया जदो right angle triangle लग दिया ता pythagoras theorem लग दिया ता pythagoras theorem दे अनुसार की होन दाया था दा formula pythagoras theorem दे अनुसार फार्मूला होन दाया base दा square plus altitude जाँ perpendicular दा square is equal to hypotenious दा square यह दे बैच पुट कर देनिया value base किनना है था decode x square plus perpendicular किनना है x minus 7 दा square hypotenious किनना है 13 दा square यह थोड़ा जा solve कर लो किनना गया x दा square plus होन दिखो यह दो सिद्धा solve नहीं करना x minus 7 जाने के a minus b दा whole square यह दो कित्धा solve करों के a square plus b square minus 2 a b आ फार्मूला होन दाया यही फार्मूला है थे लगाओ x दा square plus 7 multiply 7 होगा 49 minus 2 a b 7 multiply 2 a 14 x is equal to 13 दा square किता 169 ओके solve कर लो 2 x दा square अगे किनना आ गया minus 14 x यह दो प्लस दा 49 यह आवी यह दो आके minus 169 हो जाएगा ते नहीं solve करके आजाएगा minus the 60 is equal to minus the sorry 120 is equal to 0 होन देखो सारी है equation हा 2 ते divide हों दिया क्योंकि आएदे मोरे हो मैं 2 अगर हटाऊना चामा ता सब कुछ 2 ते divide हों दाया ता 2 ते सारी है equations नो divide करके किना आ जाएगा x10 क्यार minus 7x minus 60 is equal to 0 ठीक है होन एस equation नो फेर हो ही formula minus b plus minus under the root b square minus 4ac divide 2a एदे नाल तुसी खुद solve कर ला ना मैं shortcut मारा जारी हो दूसरे वाले formula दे नाल जेदे नाल multiply वड़ा हो सकता है तुसी खुद S formula दे नाल कदे भी कोई question गलत नहीं हों दा ओदे नाल हले बंदा confused हो जान दा हाँ जी और multiply करेते 60 होना चाहिदा प्लस और minus करेते 7 होना चाहिदा और जेड़े अग्गे साइन या ना दोना दे उना दा भी ख्याल रखना है दोसी देखो x the square as it is लेख लिया minus 60 पिछे as it is लेख लिया एक गल हो जुरूरी है एस equation ते आ वड़ी चीज लगा उन ली एद वाले फार्मुले नो यूज करे हो तोसी यह दे ना कर्शन करे हो ही बड़ा होन देखो multiply करेते 60 होना चाहिदा और plus minus करेते 7 कितना आएगा अगर मैं 12 ते 5 वापस दे बच multiply कराता हो हो जाने 60 और अगर 12 दे विच्चो मैं 5 minus कराता हो हो जाने 7 बन गई equation होन माइनस आदा ख 5x लाँगी क्यों देखो minus 12 चो प्लस दे 5 जदो minus कीते ता मैंस दा 7 आगया और minus 12 चो प्लस दे 5 दे नाण मर्टिप्लाई करोंके ता मैंस दा 8 आठा जाना ठीक है होन ओही चीज दोना दे विच्चो कॉमन किया x कॉमन x माइनस 12 आ गया एना दोना दे विच्चो प्लस दा 5 common x-12 लागया इस इकल टू 0。 equation जटी एक को सी सैड़ साइड ते कीता x-12 arnya to 0 x 5 इस इकल टू 0 x-1 or x2 वेल्यू आगय मेह इस न वैलू आखिए चिकलेए एक हो न देखो किसे भी जड़ी equation या किसे भी ट्रेंगल दी कोई भी एक्वेशन या ओ माइनस चता नहीं हो सागती अगर किसे दी लंबाई तुसी माप रहे हैं ता माइनस चता थोड़ी माप होंगे इसकार के आ जड़ी या value reject कर देनी तुसी value जड़ी रखनी या हो 12 भी रखनी या होण आपकी find करना सी base जड़ा किन्ना आगया base x सेगा हो किन्ना आगया 12 cm और altitude आपका find करना सी हो किन्ना आगया ओ सेगा x-7 जाने के 12-7 is equal to 5 cm आथा दा question दा end होया ठीक है ए थोड़ा difficult different type दा question सी लेकिन तुसी या formula देनाल करके देखना विल्कुल same to same answer आएगा ठीक है next video देवेचा अगले question करांगे thank you